नमस्कार दोस्तों वास्तु ग्यान में आपका स्वागत है भगवान गनेश सभी देवताओं में से प्रतम पूझनिये हैं और सभी शुप कारेों से पहले इनकी पूझा की जाती है गनेश जी मंगल और विग्न धरता हैं जिस व्यक्ति पर गनपती जी की किरपा हो जाए उसके जीवन में आने वाली सभी बांधाएं दूर हो जाती हैं शास्तों में कुछ असान से उपाई बताए गए हैं जिनसे आप गनपती जी को जल्दी प्रसंद कर सकते हैं चतुर्ती के दिन का व्रत रखें गनपती जी का सिंदूर से तिलक करें लड्डू, गुड, मावा, मिठाई, आदी, अर्पित करें गनेश चालीसा का बाट करें और गनपती जी की तीन परिक्रमा करें अगर आपके जीवन में बहुत सारी परिशानिया हैं तो गनेश जी को दुर्वा की 11 या फिर 21 गठियां दान करें और गनेश चतुर्ती के दिन हाती को हराचारा खिलाएं गनेश यंत्र बहुत ही चमतकारी यंत्र हैं गनेश चतुर्ती के दिन घर में गनेश यंत्री के स्थापना करें इस यंत्रे के स्थापना से घर में किसी भी परकार की नकरात्मक शक्ति प्रवेश नहीं कर पाती। यदि आपकी उपर किसी की बुरी नजर लगी है तो एक नारियल लेकर अपने सर से साथ बार गुमा कर गनपती जी के चर्णों के आगे फूर दे। यदि गनपती देव जी को प्रसंद करना चाहते हैं तो ओम गन गनपते नमाहा मंत्र का 108 बार जाप करें और साप मन से गनेश जी के अरादना करें और उन्हें लड़ूं का भोग लगाएं। गनेश जी को मीठा बहुती पसंद है यदि आप सक्षम हैं तो गरीबू में भी लड़ू का परशाद बाटें। यदि आप गनपती जी से कोई विशेश राप्राप्त करना चाहते हैं तो पांच कुटहल के फूल उनके चर्णों में अरपित करें और उन पांच फूलों म इसे एक फूल अपने घर की तिजोरी में रख दें। गनेश भगवान विसर्जन से बहुती प्रसंद होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको गनेश जी के चमतकार का अनुभव हो तो उनकी स्थापना और उनका विसर्जन पूरे विधी विधान से करें। इसे के साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिष्टिदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, साथी साथ बेल आइकन को उप्रेस करें ताकि निया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुन सकें। धन् आप दूस्तों